हेलो दोस्तों, मेरा नाम फैज़, मैं फिर से आ चुका हूँ एक नई वीडियो के साथ। और आज की वीडियो में मैं कुछ नया दिखाने वाला हूँ और ताकि आप तक ये वीडियो पहुँचे और आप इस वीडियो को देख सकें। और चैनल पर आए हैं तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आज की वीडियो भी बहुत ही अच्छी होने वाली है। और वीडियो अच्छी लग जाए तो जल्द से जल्द लाइक कर दें। तो चलिए शुरू करता हूँ वीडियो बिना देरी के।
हेलो दोस्तों, जैसा आपने वीडियो में मैंने अभी जो आपको बताया है, ये जो मैं आप आज आपको जो वीडियो लेकर आ गया हूँ ये भी बहुत ही अच्छे टॉपिक पे है, जो कि मेरे पास कमेंट आया था। चलिए मैं आपको दिखा भी देता हूँ कौन सा कमेंट था। तो आप यहाँ साइड में देख सकते हैं, ये कमेंट लिख कर आया था मेरे पास, किसी भाई ने किया था acid work पे। तो वो वीडियो में ये लेकर आ गया हूँ acid work पे। और अगली वीडियो जो आएगी मेरी वो आएगी दोस्तों आ, किस तरीके से मैं acid उसमें बनाना भी सिखाऊंगा। मगर यहाँ जो वीडियो मैं लेकर आ गया हूँ, ये जो आप देख रहे हैं वीडियो, ये है मेरी acid work पे। दोस्तों ये जो आप शीशा जो ग्लास है, ये जो देख रहे हैं आप, जिस पे डिज़ाइन हुआ है और साइडों में जैसा ये भाई ये लगा रहे हैं, स्टिकर लगा हुआ पीछे से साइड में आपने देखा, टुकड़ों के हिसाब से साइड में हमने छुपा दिया है। और ये सामने जो देख रहे हैं ये है हमारा सेलो टेप लगा रहे हैं साइड से, और इसे अच्छे से हम acid करने वाले हैं दोस्तों। तो यहाँ आप देख सकते हैं कंप्लीट ये किस तरीके से हम इसमें acid लगा रहे हैं। और अभी मैं ये भी दिखाऊंगा कि हमें इसे रोकने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। यानी कि जब आप सेलो टेप लगाते हैं तो वो गिरने लगता है अगर जिस टाइम हम acid भरेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं, ये सामने आप देख रहे हैं दोस्तों, ये लगाएंगे हम पाँच एम के छोटे छोटे टुकड़े काटेंगे, यानी कि दो सूत की पट्टी शीशे की, और साइडों में ऐसी खड़ी कर देनी है उससे स्टिकर, यानी कि जो हमारा टेप लगा हुआ है इस पर चिपका के अच्छे से खड़ी कर देनी है। बाकी का और आप देखें इसी तरह से चारों साइड हमने लगा लिया है। अब हम चलते हैं, चलिए दोस्तों अब इस पर acid करने के लिए, ठीक है। तो acid किस तरीके से किया जाएगा मैं आपको और अच्छे से दिखा देता हूँ। तो यहाँ हमने ला के रख दिया है दोस्तों, ये देख सकते हैं। और इसका अगर हमें ये भी देखना होता है लेवल, यानी कि ऊंचा नीचा नहीं हो, अच्छे से लेवल लगा दें, जहाँ हमें ज़रूरत पड़ेगी लेवल की तो वहाँ लगा सकते हैं। कोई सा भी, यानी कि शीशा टूटा हुआ एक पीस होता है, छोटे से पीस होते हैं, छोटे छोटे टुकड़े जो होते हैं वो आप साइड से लगाएं। और बेसिकली दोस्तों आप जो काम करते हैं वो जानते ही होंगे। और यह है हमारा acid. जी हाँ दोस्तों, बहुत मेरे पास यानी कि इसकी रिक्वायरमेंट आई थी कि आप acid के बारे में बताइए कुछ, या acid की वीडियो बनाइए, तो मैं ये लेकर आ गया हूँ। बहुत ध्यान से देखें, ये हमारा नॉर्मल acid है, देख सकते हैं चेक हो रहा है किस तरीके से। इसे हल्का सा सूंघा जाता है ताकि पता चल जाए कि किस तरीके से इसमें यानी कि हार्ड है या नहीं है। यानी कि हमारा इसमें जो हम गिलास में शीशा मतलब गिलास में acid डालेंगे तो वो सही है या नहीं। तो यहाँ पर हमने जब चेक किया तो यहाँ नॉर्मल था acid, जिसमें कि हम अब ये आप देख रहे हैं कैन, ये HF acid की कैन है दोस्तों। अब हम इसमें बिल्कुल प्योर acid आता है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, इसमें बिल्कुल प्योर acid आता है, ये देख सकते हैं आप जिस तरीके से ये ढक्कन खुला। और अब हम इसमें इसके ही हिसाब से दोस्तों इसमें acid डालेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये देख सकते हैं हमने इसमें कर लिया है acid, ये देख सकते हैं। तो हमने जितना हमें यानी कि हार्ड करना था उसके हिसाब से हमने इसमें acid डाल दिया है। अपने ही हिसाब से डालना होता है, ये नहीं है कि आप ज़्यादा acid डाल दें और ना ना ही कम डालें, इसके हिसाब से डालें आप। बाकी का अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। मिलाने के बाद इसमें डायरेक्टली इसमें डालने डालेंगे दोस्तों अब acid हम जो हमने ग्लास ये रख रखा है डिज़ाइन का। और जिस तरीके से इस पर ये ब्लैक जापान दोस्तों टेक्सचर जो लगा हुआ ब्लैक जापान का, ये सेम टू सेम जहाँ जहाँ ब्लैक जापान रहेगा वहाँ वहाँ दोस्तों क्लियर रहेगा। जी हाँ दोस्तों, जैसा मैंने बताया अभी आपको, जहाँ जहाँ ब्लैक जापान रहेगा वहाँ पर क्लियर रहेगा, बाकी बाकी की जगह जो क्लियर है वो सारी दोस्तों डीप हो जाएगी। तो ये acid टेक्सचर कहलाया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, acid टेक्सचर। और मैं अभी आगे भी वीडियो मैं दिखाने वाला हूँ, कंप्लीट वीडियो मैंने इसी बनाई है कि किस तरीके से ये ग्लास दिखता है बनने के बाद कंप्लीट। तो यहाँ आप देख सकते हैं, तो आपको ये पता भी चल जाएगा किस तरीके से हमने इसमें acid किया, किस तरीके से हार्ड किया, जो भी हमने इसमें काम कर रहा हूँ मैं कंप्लीट वो दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हैं। और इसे अच्छे से acid इसमें डाल देना है। बाकी अगर कहीं से भी आपको ऊंचा नीचा लगता है तो उसे अच्छे से लेबल लगाकर एकसार कर देना है। तो फाइनली दोस्तों हमारा इसमें acid हो चुका है बिल्कुल कंप्लीट, ये देख सकते हैं आप। अब ये सारा जहाँ जहाँ ब्लैक जापान रहेगा वहाँ का क्लियर रहेगा और बाकी सब डीप हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ तक तो आपने वीडियो देख ही ली होगी। अब मैं आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ, ये तैयार होने के बाद कैसा दिखता है, यानी कि ये सब ब्लैक जापान हटा देंगे। तो चलिए मैं दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं यहाँ पर हमने टेक्सचर जहाँ था ब्लैक ब्लैक जापान वो सब छुटा दिया है, अच्छे से इसको धो दिया है, यानी कि वॉश कर दिया है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं जहाँ टेक्सचर था वहाँ पर क्लियर है और जहाँ टेक्सचर नहीं था वहाँ सब डीप हो चुका है। अब दोस्तों जो पेस्टिंग है, ये स्टिकर जहाँ चिपका हुआ है, अब इसकी दोस्तों जो बनी हुई पेस्टिंगें हैं मशीन द्वारा, जो कि मेरी वीडियो में देखी होंगी, वो अब मैं इस पर चिपकाने वाला हूँ। वो किस तरीके से चिपकाई जाएंगी वो भी मैं दिखाऊंगा आपको, चलिए मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं ये अब तैयार होने के लिए आ चुका है, यानी कि रेडी हो जाएगा अब ये और कुछ मिनटों में। तो ये आप देख सकते हैं चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ पेस्टिंग किस तरीके से चिपकाई जाती है। तो यहाँ देख सकते हैं, पहले इसे अच्छे से सेट करना है, यानी कि जहाँ जहाँ की पेस्टिंगें हैं वहाँ पर अच्छे से इसे सेट कर कर फिर उसके बाद हम चिपकाएंगे। यहाँ आप देख सकते हैं जब पॉलिश से मशीन से होके आती हैं तो उस पर पाउडर होता है तो वो अच्छे से साफ़ करना पड़ता है, उसके बाद ही इसे चिपकाया जाता है। तो चलिए मैं आपको इसे ग्लू से चिपकेगी तो वो भी दिखा देता हूँ। यहाँ देख सकते हैं सेट हो चुका है कंप्लीट। अब हम इसे ग्लू से चिपकाने वाले हैं। तो ये देख सकते हैं फर्स्ट मैं चिपका रहा हूँ पेस्ट, यानी कि फर्स्ट चिपक रही है पेस्टिंग। सॉरी मैं मैं नहीं चिपका रहा हूँ, हमारे भाई चिपका रहे हैं। तो ये फर्स्ट चिपका दी है। इसी तरह से दोस्तों सारी पेस्टिंगें चिपकनी है, सिर्फ ये अभी ऐसी लगी हुई हैं। आप एक एक हटाते रहेंगे और एक एक ऐसे ही चिपकाते रहेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ तक अगर आपने वीडियो देख ली हो तो प्लीज़ यार चैनल पर नए हैं, हमारा हमारे चैनल GoodGlassIndia को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, और उसकी नोटिफिकेशन ऑन कर लें, क्योंकि आने वाली वीडियो भी बहुत ही अच्छी आने वाली है। और मैं जैसा आप जानते ही हैं मैं ग्लास से रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ और आप तक पहुँचते रहेंगे। तो यहाँ तक आपने इसका कंप्लीट देख लिया है, और और भी दिखा देता हूँ मैं इसे नज़दीक से, यहाँ देख सकते हैं आप। तो ये इसी तरह से, और हाँ ये लाइट जो है दोस्तों, ये लाइट की ही मदद से इसे चिपकाया जाता है, या अगर आप चिपका सकते हैं तो सिर्फ धूप से और या इस लाइट से, मगर लाइट से बेहतर है, धूप से ज़्यादा बेहतर लाइट से है, क्योंकि दोस्तों धूप में अगर आप चिपकाएंगे तो एक पेस्टिंग पे ही ध्यान देना पड़ेगा। यहाँ पर आप चिपकाते रहेंगे और आ, यानी कि जब आप चिपकाते रहेंगे तो एक बंदा ध्यान देता रहेगा इस पर, अच्छे से चिपकती चली जाएगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं, ये देख सकते हैं दोस्तों, ये हो चुका है हमारा कंप्लीट ग्लास, यानी कि सब कुछ काम होने के बाद इसे फिर दोबारा से वॉश किया गया और इसे अच्छे से धो के आप देख सकते हैं कंप्लीट दिख रहा है।
तो I hope दोस्तों आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी, और पसंद आई हो तो जैसा मैंने अभी शुरू में बताया था आपको, लाइक सब्सक्राइब चैनल पर नए हैं और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, क्योंकि तभी आपके पास उसकी नोटिफिकेशन पहुंचेगी। और दोस्तों मेरी और भी वीडियो काफ़ी ऐसी हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं, क्योंकि मैं ग्लास से, घर से रिलेटेड ही वीडियो बनाता हूं ताकि आप तक ही वीडियो पहुंचेगी सारी। तो क्योंकि मैं न्यू न्यू डिज़ाइन की वीडियो अपलोड करता रहता हूं ताकि आप भी अपने घर के लिए नए नए डिज़ाइन की वीडियो देख देख कर और अपने घर में कहीं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, शब खैर, अल्लाह हाफिज़।
कहीं भी यूज़ कर सकते हैं।